महाराष्ट्र में चुनाव आयोग के फैसले के बाद सियासत में उबाल आ गया है। ईसी ने शिवसेना की कमान अब शिंदे गुट के हाथों में सौंप दी है। इसके बाद उद्धव गुट, शिंदे गुट और चुनाव आयोग पर लगातार निशाना साध रहा है। उद्धव गुट ने अपने गुट के नेताओं से मुलाकात के बाद बीजेपी और शिंदे गुट पर जमकर भड़ास निकाली। साथ ही एक बार फिर पार्टी की मजबूती का दम भी भरा। महाराष्ट्र में जब से Uddhav Thackeray की सरकार गई है, तब से उनके दिन अच्छे नहीं चल रहे हैं। पहले कुर्सी गई, फिर चुनाव चिन्ह भी छिन गया। उद्धव के ही सहयोगी शिंदे ने बगावत का ऐसा बिगुल बजाया कि सीएम पद के साथ साथ पार्टी का चुनाव चिन्ह भी छीन लिया। इसी के फैसले के बाद Uddhav Thackeray ने अब बीजेपी और शिंदे गुट पर भड़ास निकाली है। मातोश्री के बाहर जुटे समर्थकों को संबोधित करते हुए उद्धव ने कहा कि चुनाव आयोग ने अगर गुलामी की है तो मैं यही कहूंगा कि उनको चुनाव चिन्ह चाहिए, पार्टी का नाम चाहिए, लेकिन बाला साहब ठाकरे का परिवार नहीं चाहिए। इसके साथ ही उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर निशाना साधा। उद्धव ने कहा कि पीएम मोदी को महाराष्ट्र में आने के लिए बाला साहेब का मुखौटा लगाना पड़ता है। महाराष्ट्र की जनता को पता है कि असली कौन है और नकली कौन है। उद्धव ने कहा कि मैं आह्वान करता हूं कि जिन्होंने धनुष बाण चुराया है वो धनुष बाण से आ जाएं, हम मशाल से लड़ते हैं, वो चाहे हमसे मशाल भी छीन सकते हैं। Uddhav Thackeray ने कहा कि ये अपनी परीक्षा है, लड़ाई अब चालू हो गई है। इतना ही नहीं, उद्धव ने कहा कि पीएम को लगता है कि वो शिवसेना को खत्म कर सकते हैं, लेकिन शिवसेना कभी खत्म नहीं होगी। मैं सरकार में उनके लोगों से कहना चाहता हूं कि जनता तय करेगी कि शिवसेना किसकी है। Uddhav Thackeray ने कहा कि कल यानी रविवार को Facebook लाइव करूंगा। उद्धव की इस हुंकार से साफ है कि चुनाव चिन्ह छिनने के बाद भी उनके हौसले पस्त नहीं हुए हैं। वही हुंकार है, वही ललकार है। अब देखना होगा कि इस तेवर से वो कैसे खुद को सियासी जमीन पर मजबूत करते हैं। db live ki report.